अस्सलाम वालेकुम, welcome to lively cooking. आज हम बनाने जा रहे हैं ज़बरदस्त से झटपट बनने वाले पिनव्हील समोसा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त, क्रिस्पी और डिलीशियस ये पिनव्हील समोसे बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत आसान तरीके से आज मैं आप लोगों को ये पिनव्हील समोसा बनाना सिखाऊंगी और आप इसे बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए इस ज़बरदस्त और टेस्टी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम डो बनाएंगे। डो बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक किलो मैदा और इसमें मैं डालूँगी तकरीबन एक टेबलस्पून या हस्बे ज़ायका आप नमक ऐड कर सकते हैं। मैं एक टेबलस्पून ऐड कर रही हूँ। मिक्स करेंगे मैदे को और नमक को और अब हम इसमें छः खाने के चम्मच घी डालेंगे। घी जो है वो नरम होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए और आपने इसमें मेल्ट किया हुआ घी ऐड नहीं करना, जस्ट नरम घी जो कि रूम टेम्परेचर पे होता है तो वो आपने ऐड करना है। एक किलो मैदे में छः खाने के चम्मच भर के हमने घी ऐड करना है और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। यहाँ पर ये डो मैं ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि इस एक ही डो से मैं आपको समोसे, कचौरी और पिनव्हील समोसे बनाने सिखाऊंगी और इस एक ही डो से कई सारी चीज़ें बन सकती हैं। तो देखिए डो इस तरह से होना चाहिए। हम इसे मुट्ठी में लेंगे तो ये सारा डो जो है वो यकजान हो जाएगा और इसके बाद हम इसे गूंदना स्टार्ट करेंगे। पानी हम इसमें ऐड करेंगे हस्बे ज़रूरत। एकदम से आपने ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना क्योंकि ये डो जो है ये हम सख्त गूंदेंगे। पानी है पानी जो है वो नॉर्मल है, ज़्यादा ठंडा भी नहीं और ज़्यादा गर्म भी नहीं है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी शामिल करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे और बस इस तरह का सख्त सा डो हमारा बनना चाहिए। थोड़ा सा खुश्क सा और सख्त सा डो हमारा बनके तैयार है। और अब हम इसे कवर करेंगे हल्के गीले कपड़े से या किचन टॉवल से और इसे हम ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए। तब तक हम अपना मिक्सचर बना लेते हैं। इसके लिए हमें उबले हुए आलू चाहिए। तकरीबन पाँच अदद मैंने यहाँ पर उबले हुए आलू लिए हैं और इसमें मैंने तीन सौ ग्राम चिकन रेशा की हुई उबले उबली हुई ऐड की है और एक टीस्पून या फिर हल्के ज़ायका इसमें आप नमक ऐड करें। एक टीस्पून हम इसमें साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे, सफ़ेद ज़ीरा जो होता है। एक टीस्पून हम इसमें अजवाइन शामिल करेंगे।
दो चाय के चम्मच भर के हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ धनिया शामिल करेंगे। एक टीस्पून भर के हम इसमें भुना हुआ और कुटा हुआ सफ़ेद ज़ीरा शामिल करेंगे। एक टीस्पून मैं इसमें लाल मिर्चों का पाउडर शामिल कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा मिर्चें पसंद हो तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। एक टीस्पून मैं इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल करूँगी और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। तकरीबन एक गट्टी मैंने यहाँ पर ली है हरे धनिए की और चॉप करके हम ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो आप इसमें हरी मिर्चें भी ऐड कर सकते हैं बारीक चॉप करके। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये मिक्सचर स्टफिंग के लिए हमारा तैयार है। चिकन जितना बारीक होगा और आलू जितने अच्छी तरह से मैश हुए होंगे तो उतने ही अच्छे हमारे PINWHEEL समोसा बनेंगे और इसकी स्टफिंग अच्छे से स्मूथ बनेगी। डो हमारा तैयार हो चुका है। डो को हम दो हिस्सों में तकसीम कर लेंगे। बेसिकली ये डो जो है इसको हम चार हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। तो एक हिस्से का मैंने पेड़ा बना लिया है और पेड़े को हम अच्छे से बेल लेंगे। इतनी थिकनेस होनी चाहिए। अब हम इसके ऊपर मिक्सर रखेंगे और अच्छी तरह से फैला के लगाएंगे। एक तरफ से स्पेस आपने छोड़ देना है क्योंकि वहाँ से हम रोल आउट करेंगे और उसको बंद करेंगे। और मज़ीद इसको चिपकाने के लिए और स्मूथ करने के लिए हम इसे बेलन से इस तरह से स्मूथ कर लेंगे। इससे ये होगा कि जो मिक्सचर है वो अच्छे से चिपक जाएगा और जब हम फ्राई करेंगे तो ये इससे रिमूव नहीं होगा। तो इस तरह से पूरे डो के ऊपर मैंने ये मिक्सचर लगा लिया है और अब हम इसको एहतियात से इस तरह से रोल करेंगे। एक तरफ से आप देख सकते हैं कि मैंने स्पेस खाली छोड़ी हुई है, तो इसको हम बंद करेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा हम पानी लगाएंगे और फिर हम इसको बंद करेंगे और ये एक लॉक की शक्ल में आ गया है, देखिए इस तरह से। अब आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए इसे आप फ्रिज या फ्रीज़र में रख सकते हैं ताकि कटिंग में आसानी हो। इस तरह से पहले हम निशान लगा लेंगे और इसके बाद हम कटिंग करेंगे।
तो ये पिन व्हील हमारा तैयार है। देखिए इस तरह से ये नीचे से थोड़ा सा ख़राब हो गया है, तो मैं इसको रोल करने के लिए थोड़ा सा इस तरह से रोल करूँगी सरफेस के ऊपर। तो इसी तरह हम सारे पिन व्हील समोसे बना लेंगे और इसके बाद किसी ट्रे में या फिर प्लेट में ऑयल लगाकर हम इसे रखेंगे। देखें इस तरह से। और इस स्टेज पर आप इन पिन व्हील समोसे को फ्रीज़ कर सकते हैं आराम से। आप इस तरह से फ्रीज़ कर लें और इसके बाद ट्रे में से हटाकर किसी ज़िप लॉक बैग में या फिर किसी कंटेनर में रखकर इसे आप फ्राई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे डायरेक्ट फ्राई कर रही हूँ और, और अगर आपने फ्रीज़ किए हुए पिन व्हील समोसे फ्राई करने हो तो डिफ्रोस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आपने ऑयल गरम करना है और हल्के गरम ऑयल में आपने पिन व्हील समोसे को डालना है और इसके बाद थोड़ी देर बाद आपने आंच तेज़ करके इसको गोल्डन फ्राई कर लेना है। डिफ्रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर मैंने पिन व्हील समोसे को फ्राई कर लिया है और अच्छी तरह से क्रिस्प होने पर और गोल्डन कलर आने पर हम इसे ऑयल में से रिमूव कर लेंगे। अब हम पिन व्हील समोसे को डिश आउट करेंगे। तो देखिए ज़बरदस्त से चिकन और पोटैटोस पिन व्हील समोसे हमारे तैयार हैं। उम्मीद करती हूँ ये सिंपल सी रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। आप भी इसे बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। आप इसे बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त तैयार होते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे थम्स अप ज़रूर दीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपने अभी तक मेरे दूसरे channel lifestyle with lively cooking को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे दूसरे चैनल को भी विज़िट करें। वहाँ पर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो उसे भी लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।